पर्यावरण के हम सिपाही हार हमें मन्जूर नहीं बातावरण की अशुद्ता बिल्कुल हमें कुबूल नहीं सफाई बातावरण की अच्छाई हमारे मन की प्रार्थ मिक्ता हम सबकी है इसको भूलेंगे नहीं पर्यावरण के हम सिपाही हार हमें मन्जूर नहीं छटनील आसमान की है ये सारे जहान की पीर और फूलों की महक है ये बहुत कमाल की इस महक को हम पैलाएं सच्छता हम बढ़ाएं प्रक्रति की तरस भूलेना हमें नहीं पर्यावरण के हम सिपाही हार हमें मन्जूर नहीं प्रक्रति जीवन का है आधार आधारे मस्बूत बनाना है देश के प्रधूशन को हटा के देश के काम आना है भर्यावरं के सिपाही है हम जोश हमारा होगा ना कम तुल्षिका और लामन का तो सबसे पहले हम डामन का पीड लगाएंगे उसके लिए हम वन पॉट लेंगे और पॉट के ऊपर यह कुछ नारियल के छीके हैं इसको यहां पर होल के ऊपर डाल देंगे तो फ्राइंक्स हमने डाले हैं इसमें थोरे थोरे करके मिट्टी डालेंगे अराम से डालिएगा तो फ्रैंस हमने इसमें मिट्टी डाल दिये हैं अब हम प्लांट लगाएंगे फ्रैंस आपको बता है मैंने कुछ तिन पैलेट लेवन के सीट मिट्टी के अंदर डालेते और आज ये एक प्लांट बन गया है तो हम इसमें एक छोटा सा होल करके इसको इसमें मिट्टी डाक देंगे तो फ्रैंस आपको पड़ता है इसके प्लांट भी होते हैं रूट्स, श्टांप, लीव, फ्लांट और फूट इन पैड़बोदों से ही हमारा परियावरन शुद्ध होता है और हमें इनसे oxygen मिलता है, foods मिलते हैं और vegetables मिलते हैं और हमें इनको कभी काड़ना नहीं चाहिए और इनको तोड़ना भी नहीं चाहिए रूट्स, प्रिंसिपल सरेंग मैम आज परियावरन दिवस पर मैंने ये कड़ी पत्ते का पौधा लगाया है ये बहुत गुंकारी होता है, इससे हमें बहुत फायदे मिलते हैं ये हमें बिमार्यों से बचाता है अभर ये कड़ी बिमार्यों तोड़ना और ये थे विसलिएंश्ट दालेंगे पेपर, पोले थें और नियूज पेपर, गीले कच्रे में गीला कच्रा डालते हैं, गीले कच्रे से खाल बनाई जा सकते हैं, सूखे कच्रे को फिर से ही यूज़ कर सकते हैं, चीरिया के लिए और डॉब्स के लिए, मैंने की हर के सकत्य को पताने जाने हैं, मैंने मक्तिकों में पानी दे लिए हूँ, और जहां पर डॉब्स और चीरिया सब यहां से पानी पी नहें और जाते हैं, और यह हमने पौदे लगाए हैं मातावध्य के लिए, और धर भी कुछ पौधे लगाने है अमने अपने इंवाइरो मेंट को हरा बरा रखने के लिए पेंड पौधे लगाने चाहिए और हमने वपने घर के पास आसपास सफाई रखने चाहिए लोग्रेल का पोधा लगाया जिसे कभी मैं से हर रोज शुबशाम पानी दिया करूँगा जिसे कभी यासु केना और इसकी पती और फूल खिली-खिली रहेंगी और इसके खुश्बों में बहुत अच्छी आती है ऴुमोरी ऑड़े क스타 ऑड killing फुश्या प्टक्ष्टा सब्से कीं खिलीपरा के अच्छी से क пошथिको कि अच्छी कょओ्ता करो अच्छी काता रोजया में! प्रच प्रच यर्र accelerating कि अपिता People are born, people are used by an but some people after they're gone, they leave behind them a trail of light that illuminizes the path for the thriving followers wise people says action always speaks louder than the words a man is known by his action a people who is great his action is always great like APJ Abdul Kalam was a great positive thinker he helps to make our nation a complete atomic nation while on the other hand a people who think ordinary he act ordinarily and the people who is villain he act evilly we create a good human environment a healthy human environment is one in which we try to make sense of our limits of accidents which can befall us and the passage of time which inexorably changes us a good human environment is one which consists of positive mindsets supporting people and young leaders if we have positive mindsets then good thoughts arises and good thoughts forces us to speak good words and do good deeds which make a strong society having a positive mindset also helps in decreasing bad deeds in a society so to build a happy and healthy human environment young innovative ideas and mindsets are very much essential a very important day for all of us that is celebrated on 5th june every year to spread awareness and to encourage people to protect the environment environment is our surrounding in which we live it is the source of life all the need of human beings are food water shelter are totally dependent on environment all the human actions in this modern world directly impact the whole ecosystem increasing demand of technologies and modern industries in this modern time impact the name impacts the nature people celebrate world environment day in in many different ways like planting trees cleaning up local beaches organizing meetings etc the first world environment day was celebrated in 1974 in spokane in the city of spokane in usa all the actions have brought a big change in this planet the food we eat and the air we breathe the water we drink the climate that makes a planet habitable this all come from our nature for instance each year marine plant produce more than half of our atmosphere of season and a matter tree cleans our air absorbing 22 kilos of carbon dioxide while environment day is hosted by colombia this year 2020 is the most reowned day for environmental action since 1974 it is celebrated on every the 5th june engaging government businesses celebrities and cities chance to focus their efforts on pressing environmental issue with this keep your surroundings clean and green good or bad quality of social life depends on the quality of our natural environment the need of human beings for food water and shelter and other things depends on the environment around us however man has been harming the beautiful environment in the name in industrialization and urbanization he has been cutting trees and in millions of across of forest he has installed manufacturing units on the bank of life giving rivers these manufacturing monsters spew smoke into the atmosphere whose air all humans and animals breathe so save earth and save life save environment and save life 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 and save बीखी बीखिय बीखियों